वीडियोर में मैं आपको एक ऐसा घरेलू नुस्खा बताने जा रही हूँ जो उन मुर्दों के लिए है जिनका पानी बहुत जल्दी निकल जाता है यहां तक कि उनका ओजार अंदर भी नहीं जा पाता उससे पहले ही वह धीले पड़ जाते हैं क्या अंदर दालने के बाद एक दो धक्के लगाते ही ज़ड़ जाते हैं दोस्तों इस नुस्खे में जो भी चीजें हमें चाहिए उसके लिए आपको कही भी जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी यह आपको आपके घर में ही आसानी से मिल जाएंगी नुस्खे के बारे में सभी जानकारिया पाने के लिए इस विडियो को शुरू से आखिर तक पूरा जरूर देखिएगा और अगर चानल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चानल को सब्सक्राइब करना बिलकुल मत भूलना चलिए दोस्तों शुरू करते हैं सबसे पहले बात करते हैं इसमें इस्तमाल चीजों के बारे में सबसे पहली चीज जो हमें चाहिए वह है उड़द की दाल धुली हुई दूसरी चीज हमें चाहिए देशी घ्जी और तीसरी चीज हमें चाहिए दूद नुस्खा बनाने का तरीका रात के समय 50 ग्राम उड़त डाल पानी में भिगो दे, सुबह होने पर इस डाल को मिक्समें पीस ले अब एक नॉंस्टिक बरतन लेकर उसमें लगभग 30 ग्राम देशी खी डाल दे, खी जब गर्म हो जाए तब उसमें डाल और 300 ग्राम दूद मिला दे और उसको गाड़ा होने तक पकाते रहें, जब यह मिश्रण खीर की तरह गाड़ा हो जाए तो इस मिश्रण को उतार का थंडा कर ले, अब यह नुस्खा आपके लिए रेडी हो गया है नुस्खा प्रयोग करने का तरीका, दोस्तों यह जो नुस्खा हमने बनाया है, यह लगभग एक कटोरी खीर बन जाएगा, इसे आपको पूरा का पूरा खाना है लेकिन आपको यह खाली पेट सुबह खाना होगा, यानी सुबह उठने के बाद आप कुछ ना खाएं पिएं, बस यह खीर खाएं इससे आपको पहले दिन से ही लाब होगा, अगर आप इस नुस्खे को डेली दस दिन तक प्रयोग कर लेते हैं तो फिर आपका पानी गांटी के साथ घंटों तक मही निकलेगा, आप ठक जाएंगे संभोग करते हुए, लेकिन आपका पानी बड़ी मुश्किल से निकलेगा, दोस्तों यह नुस्खा आजमाया हुआ है अगर इसको सही तरीके से किया जाए तो यह 100% काम यब नुस्खा है तो दोस्तों इस नुस्खे को जरूर आजमाये और फाइदा उठाएं, साथ ही अपने दोस्तों को भी यह नुस्खा शेर तरें और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना और हमारे चानल को सब्सक्राइब तो जरूर कर लेना